नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Rawat Choudhary आप सभी का मेरे YouTube Channel में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोगों ने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लिया है जिसके कारण बहुत से पेरेंट्स परेशान रहते हैं। काफ़ी लोग आकर कहते हैं कि सर बच्चे को मिल्क एलर्जी है, काफ़ी लोग कहते हैं सर बच्चे को मिल्क इंटॉलरेंस है या lactose intolerance है। तो एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जिसके कारण जो है बहुत से पेरेंट्स परेशान रहते हैं, जिसके कारण जो है बच्चे को दूध नहीं दिया जा सकता। और काफ़ी लोगों को ये लगता है कि जो मिल्क एलर्जी है या lactose intolerance है ये एक ही चीज़ है। फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है, इन दोनों में थोड़ा सा एक डिफरेंस होता है, उसको भी इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो देखिए, समझने वाली बात यह है कि एलर्जी क्या है। तो एलर्जी आप लोग समझते हैं, रूटीन में हम लोग जानते हैं कि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जिनको धूल मिट्टी डस्ट से एलर्जी होती है। कई लोगों को वीट एलर्जी भी आपने सुना होगा, गेहूं उससे एलर्जी होती है। इसी तरह से काफ़ी लोगों को जो मिल्क प्रोडक्ट्स है, मिल्क है, उससे भी एलर्जी होती है। अब हमने बात की कि मिल्क एलर्जी अलग है और lactose intolerance अलग है, तो इनके डिफरेंस को समझ लेते हैं। तो जो मिल्क एलर्जी है फ्रेंड्स, ये बेसिकली होता है कि जो मिल्क है इसके अंदर जो प्रोटीन होता है, उस प्रोटीन से अगर कोई बच्चा है या कोई एडल्ट है उसको एलर्जी है तो हम बोलेंगे मिल्क एलर्जी है। और उसी तरह से आप लोग जानते हैं कि मिल्क के अंदर एक शुगर भी होता है जिसका नाम है लैक्टोज। तो जो मिल्क के अंदर जो शुगर पाया जाता है उसका नाम लैक्टोज है। और अगर किसी को उस लैक्टोज शुगर से मतलब एलर्जी है, वो उसको डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है तो उसको बोलेंगे lactose intolerance. तो आप कह सकते हो कि जो मिल्क इंटॉलरेंस या lactose intolerance है वो यानी मिल्क के अंदर पाने वाली जो लैक्टोज शुगर है वो डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है तो हम बोलेंगे इंटॉलरेंस है। और अगर मिल्क के अंदर जो प्रोटीन है वो प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो रहा है तो हम बोलेंगे मिल्क एलर्जी। ये दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। लेकिन इस वीडियो के अंदर lactose intolerance और मिल्क एलर्जी का एक छोटा सा डिफरेंस बता देता हूं जिससे आपको diagnosis में थोड़ा हेल्प मिल जाए। फ्रेंड्स, होता क्या है कि अगर किसी को मान लीजिए इंटॉलरेंस है लैक्टोज से, तो उसके अंदर क्या होगा, उसके पेट से डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड जो है आपको सिम्टम्स ज्यादा देखने को मिलेंगे। वहीं अगर हम मिल्क एलर्जी की बात करें तो उसके अंदर जो है आपको एक सिम्टम और देखने को मिलेगा, वो है एक तो स्किन के ऊपर देखने को मिलेगा, स्किन के ऊपर रेसेस बनेंगे, चकते हम कहते हैं दापड़ बनना, यानी स्किन में इस तरह के लक्षण देखने को मिलेंगे, खुजली आ रही है, वहां रेसेस बन गए हैं, अर्टिकेरिया जैसा सा आपकी स्किन खराब हो रही है। सेकंड एक सिम्टम देखने को मिलेगा रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड। रेस्पिरेटरी सिस्टम में आपको देखने को मिलेगा ब्रीथिंग में प्रॉब्लम हो रही है, वीजिंग हो रही है, इस तरह की साउंड्स आपको आ रही है। तो ये इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि आपको जो है मिल्क एलर्जी यानी मिल्क में जो प्रोटीन है उससे एलर्जी है, तो उसके अंदर ये सिम्टम्स में दोनों में थोड़ा सा आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। अब हम थोड़ा lactose intolerance को इस वीडियो में डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, lactose intolerance हमने बात की सबसे पहले कि लैक्टोज क्या है। जो आपका मिल्क है, जो दूध है, उसके अंदर जो शुगर है उसका नाम है लैक्टोज। और आप जानते हैं कि हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो कुछ भी अगर हम खाते हैं या कुछ भी पी रहे हैं तो उसको डाइजेस्ट करने का काम डाइजेस्टिव सिस्टम करता है। उसके अंदर कुछ एंजाइम्स होते हैं जो डाइजेशन में हमारी हेल्प करते हैं।
अब आपका जो मिल्क प्रोडक्ट आपने लिया, आपने जो दूध लिया, ये क्या करता है कि जब आपके स्मॉल इंटेस्टिन यानी जब छोटी आंत में जाता है तो वहां पे एक एंजाइम सिक्रेट होता है जिसका नाम है लैक्टेज। अब ये लैक्टेज फ्रेंड्स एंजाइम क्या करता है कि जो लैक्टोज हमने शुगर ली मिल्क से, इस लैक्टोज शुगर के ऊपर लैक्टेज एंजाइम जो कि इंटेस्टिन स्मॉल इंटेस्टिन से सिक्रेट हुआ छोटी आंत से, ये इसको डाइजेशन करने में मदद करता है और इसको सिंपल शुगर में कन्वर्ट कर देता है जिसका नाम है ग्लूकोज और गैलेक्टोज। ये ग्लूकोज और गैलेक्टोज में जब लैक्टोज ब्रेक हो जाता है तो वहां से हमारी बॉडी जो है इसको आराम से एब्जॉर्ब कर लेती है, यानी इस तरह से जो हमारा लैक्टोज जो शुगर था उसका डाइजेशन हो गया। लेकिन कुछ लोगों में क्या होगा कि उनकी बॉडी के अंदर या तो जो लैक्टेज एंजाइम है ये बनेगा ही नहीं, बिल्कुल आप कहेंगे बन ही नहीं रहा है, या उनकी बॉडी के अंदर लैक्टेज जो एंजाइम है ये बहुत कम क्वांटिटी में बन रहा है, जितना बनना चाहिए उतना नहीं बनेगा, या फिर ये भी हो सकता है कि वो दूध इतना ज़्यादा पी रहे हैं कि जो लैक्टेज एंजाइम जो उनकी बॉडी बना रही है वो उस दूध को जो डाइजेशन करने के लिए चाहिए उतना जो है नहीं है, यानी उनका मिल्क इंटेक बहुत ज़्यादा है, जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा। तो ये तीन जो है अलग अलग ऑप्शंस हो सकते हैं जिसके अंदर की फिर उनको लैक्टोज है वो प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं होगा। तो ऐसे लोगों में जब लैक्टोज अगर प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो रहा है लैक्टेज एंजाइम की डिफिशियंसी में, तो क्या होगा कि ये जो लैक्टोज शुगर है ये स्मॉल इंटेस्टिन से उनका जो लार्ज इंटेस्टिन है वहां चला जाएगा। अब लार्ज इंटेस्टिन में ये चला गया, प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हुआ है, तो वहां पर हमारे लार्ज इंटेस्टिन के अंदर कुछ बैक्टीरियाज होते हैं, वो बैक्टीरियाज क्या करेंगे, जो लैक्टोज शुगर है इसका फर्मेंटेशन करेंगे और उस फर्मेंटेशन से वहां पे जो है एक तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और एक लैक्टिक एसिड बनेगा। अब इसके कारण जो CO2 और लैक्टिक एसिड बना, इसके कारण उनके पेट में, डाइजेशन में के अंदर, आंतों के अंदर कई तरह के सिम्टम्स या लक्षण आने लगेंगे, क्योंकि प्रॉपरली आपका लैक्टोज जो है एब्जॉर्ब नहीं हुआ है और यहीं से पता चलता है कि इनको lactose intolerance है। अब हम बात करते हैं उन सिम्टम्स की या लक्षणों की जो हमें देखने को मिलते हैं lactose intolerance में। सिम्टम्स की हम बात करें तो सिम्टम्स में आपको जो है सबसे पहले तो पेट से रिलेटेड ही सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। इन सिम्टम्स में आप देख सकते हैं कि बच्चे को जो है दस्त हो रहे हैं, उसको डायरिया सा लगेगा, उसके पेट के अंदर जो है दर्द होगा, क्रैम्प्स आएंगे, गैस बनेगा, ब्लॉटिंग होगा, कई बार वहाँ नोजिया यानी जी मचलाने की दिक्कत हो सकती है। इसी तरह से पेट फूला फूला रहेगा, बच्चे को डकार आएगी और बच्चे का जो एनल एरिया है, गुदा द्वार है, वहाँ पे उसको जलन महसूस हो सकती है, एक डिस्कम्फर्ट सा भी महसूस हो सकता है। और ये अक्सर देखने को मिलेगा कि जब भी बच्चे ने दूध लिया है तो उसके 30 मिनट से लेके और 2 घंटे का जो टाइम पीरियड है उसके बीच के अंदर आपको ऐसे सिम्टम्स या लक्षण देखने को मिलेंगे। अब हम समझें ऐसा होता क्यों है, आखिर lactose intolerance होने के क्या कारण है। एक तो हमने समझा कि जो एंजाइम्स है, लैक्टेज एंजाइम है, उसके कारण होता है। सेकेंडली कुछ दूसरे कारण भी हो सकते हैं जिसके कारण आप में lactose intolerance देखने को मिल सकता है। अगर उन कारणों की हम बात करें तो सबसे पहली बात ये जेनेटिकली देखने को मिल सकता है, यानी कोई बच्चा है या कोई एडल्ट है, अगर उनके पेरेंट्स के अंदर इस तरह की हिस्ट्री रही है तो उनके अंदर भी ऐसा देखने को मिल सकता है। कई बार ये हो सकता है कि कोई भी कारण से आपका स्मॉल इंटेस्टिन जो है वहाँ पे कोई भी तरह का, मान लीजिए कोई सीवियर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, कोई वायरल इन्फेक्शन हुए हैं, या कोई आपको वहाँ से रिलेटेड कोई सर्जरी हुई है, कोई इंजरी हुई है, तो उसके कारण भी जो है आपके वहाँ पर कुछ चेंजेस आ सकते हैं जिससे आपका जो बॉडी है, स्मॉल इंटेस्टिन है, वहाँ पे प्रॉपरली लैक्टेज का प्रोडक्शन नहीं होगा और उसके कारण भी आपको lactose intolerance हो सकता है। कई बार देखने को मिलता है कि जो प्रीमेच्योर बेबीज हैं, यानी वो बच्चे जिनका समय से पहले बर्थ हो गया, तो ऐसे लोगों के अंदर भी lactose intolerance देखने को मिलता है। कई बार ये एज्ड लोगों के अंदर भी धीरे धीरे डेवलप होने लगता है। अब हम बात करें कि जो lactose intolerance है इसके अंदर आपको क्या कोई टेस्ट भी होता है। देखिए इसके सिम्टम्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जैसा हमने डिस्कस की, और कुछ टेस्ट भी होते हैं जैसे lactose intolerance test है। इसी तरह से जो आपका स्टूल टेस्ट होता है उससे भी पता चल जाता है कि lactose intolerance आपको है क्या। अब हम बात करें इसके treatment की। Treatment के लिए सबसे पहले तो अगर कोई बच्चा दूध पी रहा है और उसके जैसे हमने बात की 30 मिनट से लेके 2 घंटे के बाद में जब भी बच्चा दूध ले रहा है और उसके बाद इस तरह के अगर उसको सिम्टम्स आ रहे हैं तो हमें थोड़ा सा सावधान होना चाहिए कि हाँ बच्चे को ऐसा तो नहीं है कि lactose intolerance है। ऐसे के अंदर आप कर सकते हैं कि बच्चे को दूध जो है उसकी जो क्वांटिटी है वो कम करके देखें। अगर आपको लगता है कि बच्चे को आप जो पहले दूध दे रहे हैं उससे आप मान लीजिए दूध कम क्वांटिटी में दे रहे हैं और बच्चा कंफर्टेबल है, तो यानी उसको lactose intolerance है, उसकी बॉडी में जो लैक्टेज बन रहा है वो कम बन रहा है और प्रॉपर जो है जितना डाइजेशन के लिए चाहिए उतना नहीं है। तो नेचुरली जैसे ही आप दूध की क्वांटिटी कम करते हैं तो बच्चा कंफर्टेबल हो जाता है। और अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप एक बार कंप्लीट दूध बंद करके भी देख सकते हैं कि हाँ अगर आप बच्चे को बिल्कुल दूध नहीं दे रहे हैं उसके बाद ये सारे कंप्लेंट्स उसके अपना आप ही बंद हो गए, तो यानी बच्चे में जो है lactose intolerance की प्रॉब्लम है। इसी तरह से ऐसे बच्चे जिनको lactose intolerance है तो उनको जैसा हमने बात की, एक तो आप उनको जो है दूध देना बंद करके देखिए कि उनकी बॉडी में क्या चेंजेस आते हैं, और इसके साथ में लिमिटेड क्वांटिटी के अंदर काफ़ी पेरेंट्स पूछते हैं कि क्या उनको दही दिया जा सकता है, क्या उनको छाछ दिया जा सकता है, क्या सोया मिल्क दिया जा सकता है या क्या पनीर दिया जा सकता है। तो वो आप लिमिटेड क्वांटिटी के अंदर उनको देखे देखें, अगर लगता है उसे कंफर्टेबल है तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। और इसके साथ में मेडिसिन्स की बात करें तो होम्योपैथी के अंदर बहुत ही अच्छी अच्छी मेडिसिन्स आती है जो आपको lactose intolerance के अंदर मदद कर सकती है। और बेस्ट treatment जैसा मैं हमेशा बात करता हूँ वही होता है जो आप अपने डॉक्टर के गाइडेंस में प्रॉपर डिस्कस करके लेते हैं। और इस treatment के साथ में कुछ मेडिसिन्स के लिए अक्सर पूछा जाता है कि सर कौन सी मेडिसिन्स है जो यूजुअली इंडिकेटेड होती है या ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स देती है। तो कुछ मेडिसिन्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये देखा गया कि जो lactose intolerance के केसेज हैं इसके अंदर इथूजा एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इथूजा साइनेपियम को 30 पोटेंसी के अंदर सुबह शाम दिया जा सकता है। इसी तरह से नेक्स्ट मेडिसिन की अगर हम बात करें तो इसके अंदर मैग्नीशियम म्यूर एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और मैग्नीशियम म्यूर को भी 30 पोटेंसी के अंदर सुबह शाम यूज किया जा सकता है। नेक्स्ट मेडिसिन की अगर हम बात करें तो नेट्रम कार्ब भी इसकी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और इसकी भी 30 पोटेंसी में सुबह शाम यूज किया जा सकता है। ये कुछ मेडिसिन हैं जो individual case to case, person to person 30 potency के अंदर यूज करते हैं अगर आप एज पर सिम्टम्स, तो काफी अच्छे आपको रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इसके अलावा भी बहुत सी मेडिसिन आती है, आप लोग जानते हैं, जो इंडिविजुअल केस के लिए उनके डॉक्टर उनके लिए प्रिस्क्राइब कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैंने कोशिश की है कि जो मिल्क एलर्जी है और जो लैक्टोज इंटॉलरेंस है उसके बेसिक जो डिफरेंस है उसको हम समझ सकें और किस तरह से होम्योपैथिक मेडिसिन और थोड़ा सा डाइट में चेंजेस से आप उसको मैनेज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके लिए लाभकारी साबित होगा। इसी तरह से मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे YouTube Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.